नमस्कार दोस्तों क्लास एट माहरा स्टेटवूर्ड मैथेमेटिक्स चप्ट नुमर फोर मेडियन सेट अल्टिटूद्स अफ़ ट्रेंगल अब देखिए कुश्ण नुमर शिक्स है ड्रा एन आईसुसलिस ट्रेंगल draw all of its medians and altitudes write your observations about their point of concurrence अब मैं पहले ही आपको observation बता दू आस उसलिस ट्रेंगल में क्या होता है डिखिए आस उसलिस ट्रेंगल में जो दो साइट सीक्वल होती है ये दो साइट सेक्वल तो तर्ट साइट जो होती है वो बेस होती है तो वो perpendicular इसकी altitude ही होती है altitude perpendicular और इस साइड का perpendicular bicycle हो सेम एक ही होता है और जब हम यहां से इस साइड को altitude draw करें और median draw करें तो इनका जो point of intersection आता है दोनों का तो यहां पे और यहां पे आएगा अब यहां पे हम perpendicular draw करें altitude, median draw करेंगे तो यहां पे तो यह जो दो points होते हैं एक median का point of intersection होता है centroid और altitudes का होता है ortho center यह दोनों ही यह जो base का हूँ perpendicular draw करते हैं उस पे होते है on the perpendicular on the base base भी जो perpendicular रहता है उस पे ortho center और centroid जो है वो दोनों like करते हैं उस पे होते है तब construction शुरू करने से पहले आप सभी का उन्रों दे की channel को subscribe करें like share करें और bell notification प्रेस करें जिसी के आपको आने वाली वीडियो के notification मिल जाए तो पहले हम यहाँ पे isosless triangle draw करेंगे suppose base हम लेंगे 4 cm तो 4 cm का जो है वो base यहाँ पे suppose P point B vertex और यहाँ पे suppose C तो अब इन दोनों vertex से हम दूसरे जो दो equal sides है suppose हम 5 cm लेंगे और 5 cm लेकर हमें यहाँ पे जो arc जो हैं दोनों point से draw करने है यहाँ से एक और यहाँ से एक C point से और B point से तो दोनों का जो intersection point है वो B और C इन दोनों point से मिलाओ फिर हमें यहाँ एक isosless triangle मिलेगा जहाँ पे यह दोनों side sequel है A B और A C तब हमें draw करने है altitudes and medians तो सबसे पहले हम altitudes medians के लिए draw करेंगे BC का perpendicular biciclet हमें draw करना है तो यहाँ से आधे से ज़्यादा distance लेकर दोनों side को हमें 2 arc draw करनी है तो हमें यहाँ से दोनों side को 2 arc draw करेंगे C point से फिर B point से हमें same दोनों side को 2 arc draw करनी है फिर जो point of intersection मिलेंगे दोनों उनको हमें join करना है तो फिर हम यहाँ perpendicular by sector अभी देखिए यह जो perpendicular by sector है side का वो यह vertex से पास होगा तो हम यहाँ पे उसको तोड़ा extend करके यहाँ अब median हमें draw करने है तो यह point से इसको join करना है तो यह already join हो चुका है अब यहाँ पे join हो चुका है देखिए यह यहाँ पे यह तीनों point जो हैं वो देखिए आपको हाँ दिख रहे हैं अभी तो फिर A, C का perpendicular by sector draw करना है median draw करने के लिए आप perpendicular by sector देखिए C point से आदे से ज़्यादा distance लेकर दोनों side को दो arc हमें draw करनी है फिर A point से दोनों side को हमें दो arc जो हैं वो draw करनी है फिर इन दोनों को join करना है दोनों vertex को दोनों point को जो intersection point है तो यह perpendicular by sector हो गया तो यहाँ पे mid point AC का मिलता है mid point को B से join करने के बाद हमें यहाँ पे मिलेगी median अब देखिए median B C को हो गई, A C को हो गई अब AB को median draw करने है तो AB का perpendicular by sector draw करने के लिए AB से आदे से ज़्यादा distance लेकर हमें दोनों side को दो arc draw करनी है फिर A point से draw करिए और point of intersection जो है इन दोनों point of intersection को आप join करिए फिर हमें mid point जो है side का mid point मिल जाएगा है साइड का mid point जो है फिर वो opposite vertex से हमें जाइन करना है तो यह mid point opposite vertex C से जाइन करना है तो यहाँ पर देखे यह हुआ अब इसको जाइन करने के बाद यह median हमें मिलेगी तो देखिए तीनों median एक दो और यह तीन यह भी median है तो इनका point of intersection median का point of intersection जो है वो रहेगा जी अब और्था सिंटर के लिए हमें परपेंडिकलर ड्रा करना है altitude ड्रा करना है इस vertex से AC को altitude तो AC यह point से देखे अब यहाँ पर मैच करिए तो यह altitude ही हो गई median भी है और altitude भी है अब B point से altitude ड्रा करने है तो B point से देखिए इस side को यहाँ पर मैच करिए इस side को और यह vertex जो है यहाँ पर मिला लीची है तो यह हो गए altitude अब यह altitude जो है यहाँ पर अब फिर AB को एक altitude ड्रा करने है तो हम S A draw कर सकते हैं यहां से A B का altitude draw करनी है देखिए यहां से अब हो गई है altitude अब तीनों altitude का point of intersection यहां पे है और तो center O अब देखिए हमें क्या दिखता है Z और O जो base को perpendicular है altitude उसी पे ही है तो median भी कह सकते हैं altitude भी कह सकते हैं या BC का perpendicular bisector भी कह सकते हैं तो BC के perpendicular bisector पे Z point और O दोनों point यहां पे है तो हमने यहां पे एक statement लिखा है in isosless triangle isosless triangle में centroid Z G centroid and ortho center O lies on the perpendicular bisector of the base base का perpendicular bisector उसी पे यह दोनों point जो है ओ होते हैं question number seven लेने से पहले एक point जो है वो हमें थोड़े डिसकस करना है देखिए ABC triangle में अगर हम तीनों medians डौ करेंगे तो इनका point of intersection G centroid होता है और G point of intersection centroid medians को 2 is to 1 इस ratio में डिवाइड करता है मतलब जहां पर vertex है वहां से लिजी distance vertex से G तक A G का distance A G divided by G D तो यह जो रिशो होता है वो 2 is to 1 होता है 2 by 1 अब जैसे हमने A G upon G D लिखा तो C F के लिए देखे क्या करना पड़ेगा vertex से लेना है तो इस vertex से G तक यह 2 तो यह 1 होगा तो G C या C G upon C G upon G F is equal to 2 by 1 और B से हम लेंगे तो B G upon G B G upon G E is equal to 2 is to 1 2 by 1 अब देखिए 2 by 1 रिशो आना चाहिए तो G D को हमने suppose E X ले लिया X into 1 तो यह होगा 2 X X cancel करेंगे तो यहां पर 2 by 1 रिशो आ गया तो G D को हम E X ले सकते है आगे के कोशन में स्वाल करने के लिए यह आपको द्यान रिखिए जैसे की रिशो अगर दिया गया है 2 is to 1 तो इसे हमें लेना है 2 X और इसको 1 X लेना है अगर 3 is to 7 दिया है रिशो तो इसे लेना है 3 X दूसरे को लेना है 7 X तो इनका रिशो जाहिए ट्रंगल ABC जी जो है ABC का सेंटरेड है तो यहाँ पर यह डियाग्राम है जी इस दे सेंटरेड ओफ ट्रंगल ABC अब यहाँ पर पॉइंट P क्यों आ रहे है तो अब देखिए कोशन नूंबर 1 क्या है देखिए इस लेंट आफ आफ आर जी इस इकोल टू पॉइंट P है आर जी देखिए आर जी 2.5 है तो हमें फाइंट करना है लेंट आफ जी सी जी सी फाइंट करना है तो आसाने से फाइंट कर सकते हैं तो CZ अपॉइंट जी आर यहाँ पर लिख सकते हैं CZ अपॉइंट जी आर is equal to 2 upon 1 ratio लिखना है 2 by 1 तो cg की जो length है cg हमें नहीं पता इसके लिए हम x ले सकते हैं और gr 2.5 is equal to 2 by 1 1 into x यहाँ पर x मिलेगा 2.5 into 2 यहाँ पर 5 होगा तो x की value 5 तो gc gc हमें लिखना है 5 question number 2 देखिए length of bz is equal to 6 bz यहाँ से यहां तक 6 है then bq is equal to bq हमें find करना है तो उसके लिए gq हमें find करना होगा bq मतलब bz plus dq इनकी addition होगी तो पहले हमें gq find करना है तो bz upon gq यह जो ratio है वो 2 by बनाएगा bz की value जो है वो 6 है तो हम लिख सकते हैं 6 by bz की हमें नहीं पता x is equal to 2 by 1 अब इन दोनों का multiplication 6 into 1 6 is equal to 2 into x 2x 2 से left side को divide करो तो x की value है 2 6 2 36 तो x की value 3 होगी तो यह 3 होगा तो bq हमें लिखने के लिए कैसे लिखना है देखे bq is equal to length of bq is equal to bg plus gq bz plus gq तो bg है 6 plus 3 answer आए जाएगा 9 तो हमें आप लिखना है 9 थर्ड कोश्चन इफ लेंथ आप एप इस इकल टो 6 एप लेंथ 6 है दिन फैंड एज़ी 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 एंड ज़ीपी तो आप लेंद वहाएं कहना है दो एज़ी और्जीपी का रेशन को हमले सकते हैं लेकिन ही भी नहीं पता है जीडिवी नहीं पता है दोनों मेंसे एग लिख सकते हैं a z upon gp is equal to 2 is to 1 2 by x तो a z हम ले सकते हैं 2x और gp हम ले सकते हैं 1x तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि let a z is equal to 2x and gp is equal to 1x तो a p is equal to a p की जो length है उसे हम ले सकते हैं length of a p is equal to a z plus gp तो 2x plus 1x a p के value हमें देगे है 6 2x plus 1x यहाँ पर 3x आ जाएगा तो 3x is equal to 6 x की value 3 से length side को divide करना है 3 to the 6 x की value 2 तो यह 2x तो a z होगा यहाँ पर a z is equal to 2 into 2 4 और gp is equal to 1x value होगी 2 2 और 4 तो a z 4 और gp 2 तो यहाँ पर लिखना है 4 और 2 तो इसी के साथ यह chapter जो है वो खतम हो चुका है तो अब हम next chapter आगे की video हम लेगे ठीक है thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका